बूढ़ापे की लाठी हमारी बहू। गर्मियों की छुट्टियों में पंद्रह दिन के लिए मायके जाने के लिए पत्नी ज्योति और दोनों बच्चों को मैं रेलवे स्टेशन छोड़ने गया तो मैडम जी ने सख्त हिदायत दी, माँ बाबूजी का ठीक से ध्यान रखना और समय समय पर उन्हें दवाई और खाना खाने का ध्यान रखना। हाँ हाँ ठीक है, जाओ तुम आराम से, पंद्रह दिन क्या एक महीने बाद आना। माँ बाबूजी और मैं मज़े से रहेंगे। और रही उनके ध्यान रखने की बात, तो मैं भी आखिर बेटा हूँ उनका। ज्योति मुस्कुराते हुए ट्रेन में बैठ गई और कुछ देर में ही ट्रेन चल दी। उन्हें छोड़कर घर लौटते वक्त सुबह के आठ बज के दस मिनट ही हुए थे तो सोचा बाहर से कचौड़ी और समोसा ले चलूँ ताकि माँ को नाश्ता ना बनाना पड़े। नाश्ते के बाद मैंने दवाई का डब्बा उनके सामने रख दिया और दवा लेने को कहा तो माँ बोली, हमें क्या पता कौन सी दवा लेनी है, रोज़ तो बहू निकाल के ही देती है। मैंने ज्योति को फ़ोन लगाकर दवाई पूछी और उन्हें निकाल कर खिलाई। इसी तरह ज्योति के जाने के बाद मुझे उसे अनगिनत बार फ़ोन लगाना पड़ा। कौन सी चीज़ कहाँ रखी है, माँ बाबूजी को क्या पसंद है क्या नहीं, कब कौन सी दवाई देनी है। रोज़ माँ बाबूजी को बहू बच्चों से दिन में दो या तीन बार बात करवाना, गिन गिन कर दिन काट रहे थे दोनों। सच कहूँ तो माँ बाबूजी के चेहरे मुरझा गए थे, जैसे उनके बुढ़ापे की लाठी किसी ने छीन ली हो। बात बात पर झुंझलाना और चिड़चिड़ापन बढ़ गया था उनका। मैं खुद अपने आप को बेबस महसूस करने लगा। मुझसे उन दोनों का अकेलापन देखा नहीं जा रहा था। आखिरकार अपनी सारी अकड़ और एक बेटे होने के अहम को ताक पर रखकर एक सप्ताह बाद ही ज्योति को फ़ोन करके बुलाना पड़ा। और जब ज्योति और बच्चे वापस घर आए तो दोनों के चेहरों की मुस्कुराहट और खुशी देखने लायक थी, जैसे पतझड़ के बाद किसी सूख चुके वृक्ष की शाख पर हरी पत्तियां खिल चुकी हों। और ऐसा हो भी क्यों ना, आखिर उनके परिवार को अपने कर्मों से रोशन करने वाली उनकी ज्योति जो आ गई थी। मुझे भी इन दिनों में एक बात बखूबी समझ आ गई थी और वो यह कि वृद्ध माता पिता के बुढ़ापे में असली सहारा एक अच्छी बहू ही होती है, ना कि उनका बेटा। आपके इस कहानी के बारे में क्या विचार हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा एंड जय श्री राधे।